हलो, वेल कम बैक, मैं डॉक्टर डीपी सिंग आज हम लोग बात करेंगे रिंग वॉम के बारे में जिसको हम लोग दाद के नाम से जानते हैं ये फंगल एश्कीन इन्फेक्शन है जिसको टीनिया के भी नाम से जाना जाता है या इसको dermatophytosis भी कहते हैं जिसके causative fungus है उसका नाम है trichophyton endotinus यह fungal infection प्रतीक बर्स हमारे देश में लगभग 10 million people को infect करता है जो body के अलग-अलग जगों पर infection कराता है जिसको हम लोग अलग-अलग नाम से जानते हैं अगर tinea का infection हमारे सर के उपर हो जाए इसको करते हैं tinea capitis अगर tinea का infection हमारे ताढ़ी के आसपास के हिस्से में हो जाए तो उसको करते हैं tinea barby अगर tinea का infection हमारे body के उपर chest पर या हमारे back में या armpit में ये सब हिस्से पर होता है उसको करते हैं लोग tinea corporis और अगर ये infection हमारे जांग में, groin regions में होता है जो genital के आसपास का area है उसको करते हैं tinea cruris या इसको हम लोग जॉक इच के भी नाम से जानते हैं और ये fungal infection अगर foot में कराता है नीचे पैर में, उंगले के आसपास ये सब में हिस्से में होते हैं तो इसको हम लोग करते हैं tinea, pedis या athletes foods के भी नाम से जाते हैं तो अलग-अलग जगह के infection को अलग-अलग नाम से जानते हैं ये होता क्यूं है? सबसे important बात है ये किन लोगों में होता और होता क्यूं है? तो सबसे पहला कारण है कि ये उन लोगों में होता है जो infected animal के साथ काम करते हैं कभी-कभी ये infection animal को भी होता है अगर वैसे animal के संपर्क में हैं तो आपको ये infection होने की संभावना है दूसरा, person to person ये infection होता है अगर कोई infected person के साथ आप रहते हैं तो आपको होने की संभावना है तीसरा अगर कोई infected बेक्ती के किसी बस्तू का आप उपयोग करते हैं तो होने की संभावना है जैसे तौलिया का आप उपयोग करते हैं या फिर उसके कंगी का उपयोग करते हैं तो आपको होने की संभाब ना है या फिर वैसे बेक्टी जो बहुत ही ओवेज है मोटा है मोटे बेक्टी के जो स्कीन होते हैं वो फोल्ड बनाता है और उस फोल्ड में जब वो पसीना बहुत लंबे समय तक पड़ा रहता है तो ये infection के कारण हो सकता है इसलिए कि वहाँ पर हमेशा moisture रहता है और moisture में नमी जहां पर है वहाँ fungus infection आसानी से ग्रोग कर सकता है इसके नेक्स जो कारण है वो है आपके body के immune system कमजूर होने के कारण ये infection आपको हो सकता है जैसे HIV के patients जो होते हैं उन लोगों के immune system weak होता है इसलिए उन लोगों में fungal infection ज़्यादा होने की संभावना है और next कारण है diabetes persons वैसे बेक्ति जिनको blood sugar control नहीं होता है उन लोगों में भी ये infection होने की संभावना जाता है और इसके next causes हैं वैसे बेक्ति जिनको काफी पसीना निकलता है और हमेशा उनका सरीर भींगा होता है तो moistures हमेशा होने के कारण infection होने की संभावना चाहता है और इसके बाद जो next causes है वो है bearing of tight cloth and under wear अगर आप tight कपड़ा पहनते हैं तो ये जब पसीना चलेगा तो ये सभी पसीना आपके कपड़ा में पढ़ा रहेगा हवा वहाँ उस area पर skin में नहीं लगता है trap हो जाता है आपका पसीना जिसके कारण monsters बनाता है और ये infection होता है तो ये सभी कारण है जिसके वज़े से tiniya के infection आपके skin पर हो सकता है अगर tiniya का infection हुआ है skin पर तो आपको क्या लच्छन देखने को मिलेगा सबसे पहला ये infection जब आपको ये infection होगा एक बेक्टी से दूसरे बेक्टी से या कहीं से आप ये infection लाए हैं तो इसको grow होने में समय लगता है incubation period जिसको करते हैं 4 से 14 दिन का समय लगता है जब ये आपको लच्छन दिखने लगेगा और इसमें क्या लच्छन दिखेगा तो सबसे पहला ये जिस जगह पर infection होगा वहाँ पर बहुत ही eating होगा और धिरे धिरे क्या होगा वहाँ पर red rassus बनेंगे red rassus कैसा होगा circular होगा गूल जैसा ring जैसा होता है इसलिए इसको ring warm भी कहते हैं और जो next होते हैं वो area क्या होगा लाल हो जाएगा red rassus और escaly थोड़ा थोड़ा skin निकलने लगेगा और crack भी हो सकता वहाँ पर फटने भी लगे इसके और यही अगर infection जो हमने बात किया है कि अगर सर पर हो जाता है जिसको tinea capitis करते हैं तो वहाँ से बाल भी जढ़ने लगता है गूल round patches बनाता है और वहाँ से skin के साथ साथ कहा कि यहां के बाल उड़ने लगते हैं तो यह सब भी lections हैं अगर tinea के infection होते हैं तब इससे बचाव कैसे किया जाए कैसे बचा जाए इससे बचाव करने के लिए सबसे पहला है कि जब भी किसी आप संक्रमित जानवर को छूटे हैं तो सबसे पहला अपना हाथ को अच्छी तरह से साफ कर ले पहला दूसरा आप अपने किसी नीजी बस्तो को किसी के साथ सेर ना करें जैसे तॉलिय और कंगे तीसरा अगर किसी हिस्से पर आपके बड़ी के किसी हिस्से पर ये दाद का इंफेक्शन है तो उसको ज्यादा खुजलाएं नहीं अगर आप ज्यादा खुजलाते हैं तो इसके अस्पोर जो है वो निकल कर आपके बड़ी के दूसरे हिस्से पर इंफेक्शन कराएगा चोथा है कि अगर कोई हिस्सा आपका बॉडी का संक्रमित है और अगर आप उसको खुजलाते हैं और हाथ को साफ नहीं करते हैं और बॉडी के दूसरे हिस्सा पर जब आप उससे खुजलाते हैं तो आपका infection एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर transfer हो रहा है इसलिए ज़्यादातर लोगों में देखा जाता है कि infection कहीं हुआ है लेकिन बॉडी के दूसरे हिस्से में भी infection पहुँच गया है जो पांच माँ बचाव है जब कभी भी आप असनान करते हैं या पसीना है तो आप असकीन को बढ़ियां से साफ करें असकीन को सुखा ले साफ सफाई का ज़्यादा ध्यान दे और छठा हमेशा कपड़ा धीली ढाले पहने जिससे कि वहां पर एसकीन के आसपास हवा पहुचता रहे और एरिया ड्राय रहे जिससे कि जो moisture खतम हो जाए फंगल infection की संभावनाएं कम हो जाए अगर आप इसको इग्नोर करते हैं तो यह infection आपके सरीर में धीरे धीरे फैलने लगता है और बॉड़ी के बहुत सारे हिससे टीनिया के infection से ग्रसित हो जाते हैं जिसको ठीक होने में भी बहुत समय लग सकता है इसलिए समय पर इलाज कराएं और पुर्ण रूप से इसका निदान पाएं धन्यवाद मुझे आसा है कि आप लोगों को जो जानकारी दी गई है वो अच्छा लगा होगा अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को सेर करें लाइक करें धन्यवाद